कई दशकों पहले जो सपने बुने गए थे, लेकिन किसी न किसी कमियों के कारण वो सारे सपने ध्वस्त हो चुके थे और यहां के लोगों ने भी आशा छोड़ दी थी कि क्या इस प्रोजेक्ट को, इस क्षेत्र को पुनर्जीवन प्राप्त हो सकता है क्या। लेकिन हमने संकल्प किया है, देश में नई ऊर्जा के साथ, नई गति के साथ देश को नई ऊंचाइयों पर ले जाना है। और उस संकल्प को पार करने के लिए ऐसे अनेक विध प्रोजेक्ट्स, अनेक विध योजनाएं, अनेक विध इनिशिएटिव, उसमें भी ऊर्जा चाहिए, उसमें भी गति चाहिए, उसमें भी संकल्प शक्ति चाहिए। और उसी का परिणाम है कि करीब करीब तेरह हजार करोड़ रुपए की लागत से आज इस प्रोजेक्ट का पुनरुद्धार का कार्य यहां प्रारंभ हो रहा है। पूर्णतया हिंदुस्तान के लिए ये नई टेक्नोलॉजी है। कोल गैसिफिकेशन के द्वारा यहां के इस काले डायमंड को एक नई टेक्नोलॉजी के द्वारा न सिर्फ इस क्षेत्र को, देश को भी नई दिशा मिलने वाली है। विकास की दिशा कैसे बदली जा सकती है, नीति साफ हो, नीयत देश के लिए समर्पित हो, तब फैसले भी उत्तम होते हैं। हमारे देश में नवरत्न, महारत्न, रत्न, ऐसे कई सरकारी पीएसयू की चर्चा हम सुनते आए हैं। कभी अच्छी खबर, कभी बुरी खबरें आती रहती हैं, लेकिन उनको मिलाकर के एक नवशक्ति बनकर के कैसे किसी प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जा सकता है, ये एक नया उदाहरण देश के सामने होगा कि जब देश के इस प्रकार के रत्न इकट्ठे होकर के, महारत्न इकट्ठे होकर के इस प्रोजेक्ट की जिम्मेवारी लेंगे और उन सबकी एक्सपर्टाइज, उन सबका धन इस काम को लगेगा और ओडिशा के जीवन को और देश के किसानों की आवश्यकताओं को पूर्ण करने का।